हेलो दोस्तों, Trading with Raj YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टाटा मोटर्स के बारे में। आज टाटा मोटर्स ने शुरुआत में एक अच्छी तेज़ी बनाई थी, ओपनिंग अच्छी हुई थी, लेकिन यहाँ पे गिरावट के साथ क्लोजिंग हुई। तो यहाँ पे गिरावट क्यों हुई, इसके पीछे रीज़न क्या है, क्या और भी गिरावट होना बाकी है, सारा चीज़ें यहाँ पे आगे डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों। और एक छोटी सी न्यूज़ है यहाँ पे टाटा मोटर्स की तरफ से निकल कर आई है, वो मैं आपको इस video में बताने वाला हूँ। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, इसी प्रकार के वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके रखिए और video को एक लाइक भी कर दीजिए। दोस्तों मैं आपके लिए ऐसे ऐसे video लाते रहूँगा। दोस्तों आज के ट्रेडिंग सेशन में पाँच सौ तीस रुपये पे ओपन हुआ था टाटा मोटर्स का शेयर प्राइस और यही इसका हाई भी था। उसके बाद लगातार गिरावट हुई और चार सौ बयानवे रुपये तक का यहाँ पे लेवल हमें देखने को मिला था। फाइनली चार सौ छियानवे रुपये साठ पैसे पे क्लोजिंग हुई और 2.03% की इंट्राडे में जो है हमें यहाँ पे गिरावट देखने को मिली थी। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैंने कल ऑलरेडी video बना दिया था यहाँ पे टाटा मोटर्स पे कि आप यहाँ पे ख़रीदारी संभल कर ख़रीदारी करें, ये मैंने video बनाया था क्योंकि टाटा मोटर्स बहुत ज़्यादा रैली कर चुका है और यहाँ पे इसको थोड़े से करेक्शन की ज़रूरत है। तो यहाँ पे एक वही रीज़न था, यहाँ पे गिरावट इसी वजह से हुई। और दोस्तों आज मार्केट में निफ्टी और सेंसेक्स दोनों भाग है, बहुत ज़्यादा आज हमें तेज़ी देखने को मिला निफ्टी फिफ्टी में और सेंसेक्स दोनों में। तो यहाँ पे और भी गिरावट हो सकती थी टाटा मोटर्स में, क्योंकि मार्केट जो था, सेंटीमेंट था, वो पॉजिटिव था, इसलिए आज ज़्यादा गिरावट हमें देखने को नहीं मिली। लेकिन अगर आज निफ्टी और सेंसेक्स में गिरावट होती तो आज टाटा मोटर्स में भी कम से कम पाँच से सात परसेंट तक का गिरावट हो सकती थी। तो यहाँ पे अच्छी चीज़ें ये है कि यहाँ पे हमें आज थोड़ा ही करेक्शन देखने को मिला और आगे अगर अभी दिवाली तक तो मार्केट अच्छा ही रहेगा ऐसा पूरी उम्मीद है। और तो यहाँ पे हमें उसका फ़ायदा मिला कि ज़्यादा गिरावट नहीं हुई। तो दोस्तों ये सिर्फ एक छोटा सा करेक्शन था, आप इसे करेक्शन बोल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा तेज़ी होने के बाद कोई भी स्टॉक हो भागते भागते आसमान में नहीं घुस जाएगा, थोड़ा सा करेक्शन होता है स्टॉक मार्केट में, ऐसा होते रहता है। अब दोस्तों अगर मैं हमारा जो इन्वेस्टमेंट के लिए जो चेक लिस्ट है उसको चेक करूं तो इसका जो करंट वैल्यू है इसके इंट्रिंसिक वैल्यू से कहीं ज़्यादा है। एफडी से अच्छा रिटर्न अभी नहीं दे रही है कंपनी, रिटर्न ऑन इक्विटी अभी कम है, तो यहाँ पे थोड़ा सा निगेटिव चीज़ें हैं। और डिविडेंड भी नहीं दे रही कंपनी अभी अट्रैक्टिव। एंट्री पॉइंट अभी सही नहीं दोस्तों, अभी भी ओवरबॉट जोन पे है, जैसे कि मैंने आपको लास्ट video में ऑलरेडी बता चुका हूँ कि अभी आप इस स्टेज पे थोड़ा संभल कर ख़रीदारी करें। अब आज करेक्शन हुई तो यहाँ पे आप ख़रीदारी कर सकते थे, बढ़िया आज मौका था, और यहाँ पे थोड़ी और करेक्शन हो सकती है, ठीक है। लेकिन अभी सेंटीमेंट पूरे पॉजिटिव है और यहाँ पे कोई रेड फ्लैग भी नहीं है, सबसे अच्छी बात।
एक चीज़ आप हमेशा याद रखना दोस्तों, कंपनी का प्रमोटर्स जो है लगातार अपने होल्डिंग्स को बढ़ा रहे हैं और लास्ट सिक्स मंथ में चार परसेंट तक का होल्डिंग्स को बढ़ाया है। मतलब कंपनी के जो मालिक है, प्रमोटर्स है, उनको भरोसा है अपने कंपनी पे, तभी तो वो अपने होल्डिंग्स को बढ़ा रहे हैं लगातार। तो आपको यहाँ पे ये चीज़ को बिल्कुल आप ध्यान पे रखें कि कंपनी को भरोसा है तो यहाँ पे आपको लॉन्ग रन में अच्छा रिटर्न दे सकता है। और कंपनी के जो शेयर्स होल्डिंग जो गिरवी रखे हुए हैं उसको भी लगातार कम कर रही है कंपनी। तो ये सारी चीज़ें पॉजिटिव चीज़ें आप लॉन्ग रन में इसको होल्ड करके रखें। और दोस्तों एक न्यूज़ ये निकल कर आई है कि Tata Motors का जो पंच एसयूवी आने वाली है उसको रिव्यू मिल चुका है, इनको जो सेफ्टी नॉर्म्स होता है फाइव स्टार रेटिंग मिला है इनको। तो यहाँ पे एक बड़ी खबर हमें देखने को मिल रही है क्योंकि टाटा पंच जो आने वाली है इनकी कार एसयूवी बहुत ही कमाल का है और जैसा नाम है वैसा काम भी है उसका। और दोस्तों Tata Motors का ये तीसरा एसयूवी है जिसको यहाँ पे जो है इनको ये उपाधि मिली है। इससे पहले अल्ट्रोज को मिला था जनवरी 2020 में, उसके बाद नेक्सॉन को मिला था 2018 में, और अब यहाँ पे जो टाटा पंच एसयूवी है इसको भी इसका दर्जा मिल चुका है। फाइव स्टार सेफ्टी यहाँ पे रेटिंग मिला है, तो ये बड़ी खबर है। और दोस्तों यहाँ पे मैंने आपको सारा चीज़ें बता दिया Tata Motors के बारे में। तो अगर आपको video अच्छा लगा हो तो video लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। मात्र छोटा सा करेक्शन है यहाँ पे, आप लॉन्ग टाइम के लिए होल्ड करके रखें, डेफिनेटली अच्छा रिटर्न आपको देखने को मिलेगा। चलिए मिलता हूँ फिर एक नए video के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, thank you दोस्तों, गुड नाइट।